Hello students, welcome to online exam tutorials. Online exam tutorials में आपका स्वागत है. आज हम डिसकस करेंगे 15 अप्रेल के Current Affairs. अगर आप हमारे previous lectures का benefit लेना चाहते हैं, तो आप हमारी playlist के अंदर जा सकते हैं. अप्रेल 2018 Current Affairs के नाम से है. तलिए स्टार्ट करते हैं. First, the 65th National Film Awards were announced in Sastri Bhon, New Delhi. जो सास्त्री भावन है New Delhi में, उसमें 65 विराष्टिय फिलम पुरुसकार घोसित किये गए. तो इन से question बिल्कुल आएगा ही आएगा, जितने भी आने वाले exam से, बहुत important है. तो ये कुछ important awards हमने आपके लिए assemble किये हैं. सबसे पहला है Best Hindi Film, ये मिला है Newton को. पिर है Best Actor, ये मिला है नगर किर्तन के लिए रिधी सेन को. और Best Actress का जो मौम फिलम थी, स्रीदेवी की उनको. ये मरनो प्रांत मिला है, उनकी death हुई थी recently अभी. उसके बाद है Best Director, ये मिला है भयान कम मूवी के लिए जेराज को. फिर है Best Movie, Best Movie है Village Rockstar, ये असमीज मूवी है, असम की जो लेंवेज है, असमीज, उसमें ये मूवी बनी है. Next है Best Action Direction, ये मिला है बाहुबली 2 को, The Conclusion, Second Part of बाहुबली. Next, India's economic growth will rise to 7.3% this fiscal and further to 7.6% in next financial year, retaining the fastest growth Asian economy tag on back of GST and banking reforms. यानि GST और banking सुधारों के बावजूद, जो भारत की आर्थिक विकासदर है, वो इस वित्वर्स में रहेगी 7.3% और जो अगले वित्वर्स में रहेगी वो 7.6% यानि 7.6%. In its Asian Development Outlook 2018, Manila-based ADB said, risk to trade are high. जो अपने ACI विकास Outlook है, उसमें जो Manila स्थित Asian Development Bank उसने काया कि जो इसमें वियापार करने के लिए, जितने भी जोखिम है, वो हाई है. Indian Economy grew 6.6 in last fiscal as it battled the lingering effect of demonetization in 2016, यानि 2016 में जो हमारे प्रदानमंत्री ने गोशना गी थी, विमुद्री करन की, demonetization की, उसके परभाव के कारण, जो पिछला जो fiscal year था, उसमें भारत की जो ग्रोथ थी, वो सिरफ 6.6% ही हो सकी थी. और इसमें एक important factor है कि भारत, Asia की जो सबसे तेज बढ़ती अर्थ वोस्ता है, उसका भी अपना tag बरकरार रखेगा. वेटरन हिंदी फिलम एक्टर श्री विनोध खना वोज अवोर्डिर दी दादाशाफ फाल के अवोर्ड फोर हिस कॉंट्रिबुशन टू इंडियन सिनेमा, यानि हमारे जो दिगज हिंदी फिलम अभिनेता है, श्री विनोध खना उनको भारती सिनेमा में उनके योगदान सिनेमा में वो भारत का सरवोच पुरुसकार है, हाइस्ट ओनर, नेक्स्ट, गोरव सोलंकी हैस बिकम दे सेकेंड इंडियन मेल बोक्सर आफ्टर सुरंजोय सिंग 2010 टू विल गोल्ड इन फ्लाइवेट केटेगरी 52 kg अट कॉमन वेल्स गेम्स, यानि गोरव सोलंकी जो गोल्ड कोस्ट और ये गेम चल कहां पे रहे हैं, गोल्ड कोस्ट ओस्टिलिया गे अंदर और इनोंने एक उत्री आइरलेंड के ब्रेंडन इर्विन को राया गोल्ड मेल के लिए यानि मोसम खत्री ने राष्टमंडल खेलों में भारत को 49 पदक जीताया, जिसमें कि इनोंने पूरुषों के फ्रीस्टाइल 97 kg जो केटेगरी है उसके फाइनल में, अफ्रीका के जो मार्टी निरोसमस से हारने के बाद ये पदक जीता 19-year-old नमन तमर won India's first boxing medal at 2018 Commonwealth Games, winning a bronze in men's 91 kg केटेगरी यानि 19 साल के नमन तमर है जो प्लेयर हमारे, उन्होंने 91 kg केटेगरी में कांश्य पदक जीता, जो भारत का पहला boxing game में पहला पदक था इनके नम याद रखेगा नमन तमर और मोसम खत्री, क्योंकि प्लेयर्स के जो नाम पूछे जाने की ज़्यादा possibility है और फिर आप से पूछा जा सकता है कि ये किस game से relate करते है यानि गोल्ड कोस्ट में भारती है जो टेबल टैनिस डबल सपरदा में भारत की जो महिला प्लेयर्स हैं उन्होंने बहुत अच्छा परदर्शन किया और वहाँ पे रजत पदक जीता और जो दो प्लेयर्स थी वहाँ पे खेलने वाली वो थी मनी का बत्रा और मॉमा दास नेक्स्ट बोक्सर अमित पंगाल क्लिंश्ट सिल्वर इन मैंस 46-49 kg इवेंट टू टेक इंडिया मैडल टैली इन बोक्सिंग अट CWG 2018-5 यानि हमारे जो बोक्सर अमित पंगाल उन्होंने 46-49 kg का जो इवेंट था उसमें रजत पदक जीता और जो नेक्स्ट है वो है पूजा धंडा हमारी प्लेयर उन्होंने जीता सिल्वर वुमेन फ्रीस्टाइल 57 kg में तो इन दोनों के नाम याद रखिया नेक्स्ट है नीरत चोपडा विकेम दफर्स्ट एवर इंडियन तो विन गोल्ड इन जैवलीन थ्रो अट कोमनवेल्थ गेम्स तो यह बहुत ही इंपोर्टेंट फैक्ट है कि जो जैवलीन थ्रो है बाला फैक्ट ना उसमें गोल्ड आया इंडिया का पहली बार यह पहले बारतिय बने है नीरत चोपडा नेक्स्ट फाइव टाइम वर्ल्ड चैंपियन और ओलंपिक ब्रोंज मैडलिस्ट एमसी मेरिकोम हैस बिकम दफर्स्ट इंडियन वुमें बोक्सर टू विन ए गोल्ड मेडल एट कोमनवेल्थ गेम्स पांच बार की जो विश्व चैंपियन और ओलंपिक काश्य पदक विजेता है हमारी जो बोक्सर है एमसी मेरिकोम उन्होंने सवरण पदक जीता है और ऐसा गरने वाली वो पहली भारतिय मुक्केवाज बनी है इन कोमनवेल्थ गेम्स के अंदर यानि हमारे जो पहलवान है बजरंग पुनिया उन्होंने गेम्स चल रहे है अभी उनमें वेल्स के केन चार को फ्रीस्टाइल 65 केजी कैटेगरी में तकनीकी स्रेश्ट साहरा कर अपना पहला गोल्ड जीता तो स्ट्वेंट्स यह है आज की जो लेटेस्ट मेडल टैली इसमें इंडिया है थर्ड पोजिशन पे हमारे 25 गोल्ड है 16 सिल्वर और 18 ब्रोंज तो इसी के साथ आज के जो करंट अफेर्स हैं वो कंपलीट होते हैं कल फिर मिलेंगे अगर आप इस वीडियो को हमारे चैनल फे फर्स टाइम देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ में बेल आइकन बना हुआ उसको प्रेस कीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले आएं और आप उनका मैक्सिमम बेनिफिट लेसके अगर आपकी कोई क्वेरी है या आप कोई सेजेशन देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बोक्स के अंदर कमेंट कर सकते हैं या पिर आप हमें हीमेल कर सकते हैं हमारी इमेल आइडी है ओनलाइन एक्जाम्स टुटोरियल्स जो की हमारे चैनल लेम भी है at the rate gmail.com thank you have a nice day